चलो यह वीडियो पहुच करो और सॉल्व करो, देखो कौन से कॉंसे कॉंसेप्ट हो है, आइडियल गैस हीट इंजन, एक्चली को करनो इंजन पर बहुत सवाल पूछा जाता है, आपरेट बीट्विन दे टू टेंपरेचर, ओविएसली सोर्स और सिंक, जो हाईयर है वो सोर संक है, तो सोर्स टीवान है, वो 227 डिग्री सेल्सियस है, इसमें 273 एड करतो, तो 200, 300, 200, 400, 500 किल्विन आ गया, और जो टीटू है, वो कितना भई, 127 डिग्री सेल्सियस, 273 एड करतो, तो यह जाएगा 400 किल्विन, ठीक है, अब सब को पता है कि यह बेसिक सा, हमारा हीट इ यह वर्गडन हो गया यह सोर्स है सिंक है वर्किंग सब्टांस ने वर्क कर दिया यहां यह टेमप्रेचर टीवन है यह टीटू है यहां से हीट आती है वर्गडन में कुछ कनवर्ट हो जाती है कुछ बेकार वेस्ट हो जाती है अब करता है इट अब्जॉर्ब एमांट आफ हीट कनवर्टेट कॉन जारे मत्लब कितना हीट वर्क में कनवर्टा रहा हो निकालना है तो जो यह जो हीट ऊपजकर और किवट एक उल्लू कि कर यहां होता है और यहां Q2 होता है, तो अगर यहां से अब्सॉर्ड हुआ है, तो यह Q1 की वेलू है, मेरे भाई, तो यह Q1 की वेलू है, कितना 6 इंटू 10 की पावर 4 कैलोरी, this is the value of the Q1, तो वर्क डनकर मुझे निकालना है, तो मुझे Q2 भी चाहिए, फिर डिफरेंस लेना है, तो चलो, कु वाला रिलेशन, T1 माइनस T2 is equal to Q1 माइनस Q, T1 अपन T2 is equal to Q1 अपन Q2, तो इसका मतले वेलू है, T1 है, T1 है 500, T2 है 400, Q1 है 6 इंटू 10 की पावर 4, तो यहां से मुझे Q2 आजाएगा, Q2 सॉल्व कर लो, तो 0, 0 ने 0, 0 को, और A आजाएगा, Q2 आजाएगा, 24, 24 divided by 5, तो 24 divided by 5, 4.8 इंटू 10 की पावर 4 कैलोरी, यहां से, यहां से मैंने 4.8 इंटू 10 की पावर 4 कैलोरी हमने निकाल लिया Q2, Q2 आजाए, Q1 पहले से दिया था, कितना अबजार हुआ था, 6 इंटू 10 की पावर 4, तो इन दोनों का जो डिफरेंस आजाएगा, वह ही work done है तो work done is equal to 6 minus 4.8 इंटू 10 की पावर 4, मतलग है जाएगा 1.2 इंटू 10 की पावर 4 कैलोरी work done, इतनी जो है, heat work में convert हो गई होगी, इतनी आई थी, source से ली गई थी, इतनी बेकार हो गई, और इतना जो heat है, वह convert हो गया work done में, 1.2 इंटू 10 की पावर 4, that is the option, साही है, चलो, वी